नमस्कार, मैं इंदु रावत और आप देख रहे हैं सहारा समय का डिजिटल प्लेटफॉर्म। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज यानी शुक्रवार 28 जुलाई को गुजरात के गांधीनगर में semicon india इवेंट का उद्घाटन किया। इससे पहले उन्होंने semicon india एग्जीबिशन को देखा। इस दौरान उनके साथ केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव और राजीव चंद्रशेखर सहित अन्य लोग मौजूद रहे। इसमें 23 देशों के प्रतिनिधि के साथ फॉक्सकॉन, माइक्रोन, एएमडी और आईबीएम सहित अन्य बड़ी चिप मैन्युफैक्चरिंग कंपनियां शामिल हैं। इससे पहले गुजरात सरकार ने बयान जारी करते हुए कहा था कि यह इवेंट बिजनेस संभावनाओं के माध्यम से सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री के विकास के लिए है। इसका मुख्य फोकस इनोवेशन, पार्टिसिपेशन और ग्रोथ है। ये आयोजन भारत में सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री के भविष्य को आकार देने में ज़्यादातर महत्व रखता है। Semicon india इवेंट आज से शुरू होकर 30 जुलाई तक चलेगा। Foxconn chairman Young Liu, Micron के chief executive officer Sanjay Mehrotra और एडवांस्ड माइक्रो डिवाइसेस के chief technology officer Mark Papermaster तीन दिन के लिए इस इवेंट में वक्ताओं में शामिल हैं। इससे पहले 25 जुलाई को गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र भाई पटेल ने आम लोगों के लिए semicon india exhibition ओपन किया था। इस दौरान उनके साथ केंद्रीय मंत्री राजीव चंद्रशेखर सहित अन्य लोग भी मौजूद रहे। इवेंट से पहले केंद्रीय मंत्री राजीव चंद्रशेखर ने कहा, मुझे बहुत खुशी है कि semicon india का दूसरा एडिशन गांधीनगर में हो रहा है। मैं बहुत खुश हूँ। पंद्रह महीने पहले जब पहला semicon india बेंगलुरु में लॉन्च किया गया था तो ग्लोबल कंपनियों के बीच बहुत सारे सवाल थे। क्या भारत सफल होगा? क्या भारत फिर से विफल होगा? चूंकि भारत सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री के क्षेत्र में पिछले सत्तर सालों में बार बार विफल रहा है, गांधीनगर में दूसरा एडिशन उन जबरदस्त सफलताओं को बताने का एक अच्छा तरीका है जो हमें पिछले पंद्रह महीनों में मिली हैं। जुलाई 2022 में गुजरात सरकार ने सेमीकंडक्टर पॉलिसी 2022 से 27 की अनाउंसमेंट की थी, जिसके तहत सरकार ने राज्य में सेमीकंडक्टर या डिस्प्ले फैब्रिकेशन मैन्युफैक्चरिंग में इन्वेस्ट करने के इच्छुक लोगों के लिए बिजली, पानी और भूमि शुल्क पर भारी सब्सिडी देने का प्रस्ताव रखा था। सेमीकंडक्टर्स और डिस्प्ले भारत को इलेक्ट्रॉनिक्स हब बनाने के लिए जरूरी है। भारत सरकार ने देश में सेमीकंडक्टर को प्रोत्साहन देने के लिए पीएलआई स्कीम की भी घोषणा की थी। ग्लोबल कंपनियां सेमीकंडक्टर के लिए भारत को एक इन्वेस्टमेंट डेस्टिनेशन के रूप में देख रही है। साल 2021 में भारतीय सेमीकंडक्टर मार्केट की वैल्यू 27.2 बिलियन डॉलर थी और सालाना 19% की बढ़ोतरी के साथ इसे 2026 तक चौंसठ बिलियन डॉलर होने की उम्मीद है। सेमीकंडक्टर चिप सिलिकॉन से बनी होती है और सर्किट में इलेक्ट्रिसिटी कंट्रोल करने में काम आती है। ये चिप एक दिमाग की तरह इन गैजेट्स को ऑपरेट करने में मदद करती है। इसके बिना हर एक इलेक्ट्रॉनिक आइटम अधूरा है। Computer, laptop, car, washing machine, ATM, अस्पतालों की मशीन से लेकर हाथ में मौजूद स्मार्टफोन तक सेमीकंडक्टर चिप पर ही काम करते हैं। कैसे काम करता है सेमीकंडक्टर, ये जान लीजिए। ये चिप इलेक्ट्रॉनिक आइटम को ऑटोमेटिकली ऑपरेट करने में मदद करती है।
उदाहरण के लिए स्मार्ट वॉशिंग मशीन में कपड़े पूरी तरह धुलने के बाद ऑटोमेटिक मशीन बंद हो जाती है। इसी तरह कार में जब आप सीट बेल्ट लगाना भूल जाते हैं तो कार आपको अलर्ट देती है। ये सेमीकंडक्टर की मदद से ही होता है। फिलहाल आज के लिए इतना ही। ये खबर आपको कैसी लगी हमें कमेंट कर जरूर बताएं। साथ ही देश दुनिया से जुड़ी तमाम न्यूज अपडेट्स के लिए आप जुड़े रहें सहारा समय के डिजिटल प्लेटफॉर्म के साथ। धन्यवाद।